रास्थान में जब से बीजेपी की सरकार बनी हैं तब से बीजेपी के दो नेता हैं जो सबसे ज़्यादा सुर्खियां बर तोरते हुए नजर आते हैं एक हैं प्रदेश की कैबिनेट के मंत्री किरोडी लाल मीना जो अपने तेवर की वज़े से सबसे ज़्यादा जाने जाते हैं तो वहीं दूसरे हैं विदायक बाल मुकुंद आचारिय जो अपने बयानों के लिए सबसे ज़्यादा चर्चाओं मेराना पसंद करते हैं जी हाँ समय समय पर बाल मुकुंद आचारिय के ऐसे बयान सामने आते हैं जो कहीं न कहीं राजस्थान की राजनीती में उठापटक की स्थिती जरूर बना देता है इसके साथ ही हर जगे पर जाकर बाल मुकंदाचारिय जन्ता की अवाज को ऐसे उठाते हैं जैसे वो विपक्ष की भूमिका में लेकिन अब उनका एक बयान सोशल मीडिया पर इतना वाइरल हो गया है जिसके बाद फिर से सामपरदाइक सोहर की बात करने वाली छोटी काशी जैपुर में थोड़ा सा तनाव बनता जा रहा है सबसे पहले बाल मुकंदाचारिय का वो बयान हम आपको सुनाते हैं सुनिये क्या कुछ कहा है उन्होंने चार बेगम और चठिस बच्चों को ले कर दो हुआ है चार hot रविश्टितिति ंहां को बता है, मुझे बताने के आउ Прidhari नहीं है कि ऐसा अनुपाज कर दिया है किसी इस प्रकिया उत्तों ने कर दिया है कि इस प्रकार से चोंग और कई कई प्रकार की कब्जे हो रहे हैं कोई मुस्लिम लागों के नाम से हो रहा है कोई बगबूर के नाम से हो रहा है अंगिनत तरह के जिहाद चल रहे हैं चारों और कब्ज आपने सुना कि बाल मुकुदाचारिय कह रहे हैं कि सनातनियों ने नियम अपना लिया है कि हम दो हमारा एक लेकिन इन मुस्लिमों ने चार बेगम और च्छतिस बच्चों का नियम अपना रखा है जो इधर उधर डोलते फिरते हैं इसके साथ ही कभी वो वक्ष बोड की जमीन पर कबजा कर लेते हैं कभी कहीं किसी भी जमीन पर कबजा कर लेते हैं ऐसे में खुले मंद से एक धार्मिक कारेकरम में बाल मुकुदाचारिय द्वारा दिया गया ये बयान एक बार फिर से चर्चाओं में इसके साथ ही सामप्रदाइक सोहर्द की बात करने वाले जितने भी मठादीश हैं वे भी बाल मुकंदाचारिय की इस बयान के निंदा करते हुए नजर आ रहे हैं ऐसे में अपने बयानों के लिए हमेशा चर्चाओं में बने रहने वाल मुकंदाचारिय एक बार फिर से राजस्थान की जन्ता की जुबान पर चाहे हुए नजर आ रहे हैं आप देख रहे हैं पॉलिटिकल नगरी मैं हूँ लालित वर्मा